हेलो दोस्तों, जय शिव शंभू, नमस्कार। तो गाइस इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कल के दिन का मार्केट का एनालिसिस और देखेंगे कल मार्केट कैसे वर्क कर सकता है अगर मार्केट में गैप अप, गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग होती है। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं कल का एनालिसिस और सबसे पहले बात करेंगे गाइस डाउ जोन्स की, ठीक है। तो आज गाइस बेसिकली जो हम सारा एनालिसिस है वो करने वाले हैं आवरली टाइम फ्रेम पे, उसका आपको रीज़न बताएंगे। सबसे पहले डाउ जोन्स देखेंगे दोस्तों। तो कल हमने अभी ये भी आवरली टाइम फ्रेम पे, तो गाइस कल हमने एनालिसिस किया था डाउ जोन्स के अंदर कि मार्केट गाइस यहाँ पे एक चैनल बनाया था, ठीक है, कि मार्केट यहाँ तक मूव हो सकता है, ओके, और यहाँ तक मूव होके देखिए मार्केट ने रिजेक्शन ले लिया। तो अभी डाउ जोन्स का क्या सिनेरियो है? डाउ जोन्स का सिनेरियो ये है दोस्तों कि अगर ये सही में फ्लैग एंड पोल पैटर्न है तो जस्ट वेट करना है हमें। अगर ये यहाँ से इसके ऊपर निकल जाता है दोस्तों तो सस्टेन हो जाएगा और फिर इसका नेक्स्ट टारगेट का लेवल thirty three thousand six hundred forty eight का निकल कर आ रहा है। तो अगर ऐसा होता है दोस्तों तो कल हमारे मार्केट में गैप अप ओपनिंग हो सकती है या फिर बुलिश रह सकता है अपना मार्केट, ठीक है। और इन केस दोस्तों अगर डाउ जोन्स यहाँ से नीचे आ जाता है आज तो फिर यहाँ पे दोबारा सपोर्ट लेगा और यहाँ से हो सकता है वापस ऊपर की तरफ मूव करे या फिर रीटेस्ट होकर नीचे सस्टेन हो जाए। तो डाउ जोन्स में दोस्तों ये लो बहुत इंपॉर्टेंट है thirty two thousand six hundred का। अगर ये टूटा तो फिर हम अपने भी मार्केट में कॉन्टीन्यूसली डाउन साइड का मूव देख सकते हैं, ठीक है। तो ये ओवरऑल डाउ जोन्स का सिनेरियो दोस्तों। आगे चलेंगे और बात करेंगे अपने मार्केट की, फिफ्टीन मिनट में चलेंगे और देखेंगे आज का मार्केट का। तो गाइस जैसे कि कल हमने एनालिसिस किया था यहाँ पर और हमने बात की थी ये गाइस यहाँ पे अगर मार्केट डब्लू पैटर्न बना के ऊपर जाता है या फिर दोस्तों हमने क्लियर डिस्कशन किया था गैप अप की कंडीशन में कि अगर गैप अप होता है मार्केट कंटिन्यू ऊपर चल सकते हैं बट कैंडल क्लोज होने के बाद, बट देखो ऊपर नहीं गया मार्केट और हमने आप सभी को बताया था इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तभी जाना, क्योंकि अगर यहाँ पे नहीं टच करता है मार्केट और कंटिन्यू नीचे आ गया गाइस तो फिर अच्छा डाउन साइड का मूव देखने के लिए मिल सकता है। तो गाइस जो भी हमने इसमें टारगेट लगाए थे, ठीक है, निफ्टी में, वो हमारे टोटल टारगेट कंप्लीट हो गए हैं यहाँ पे ऑलमोस्ट। अगर आप देखेंगे तो हमने जैसे कि डिस्कशन किया था कि हमारा पहला टारगेट दोस्तों यहाँ तक ही रहेगा, ठीक है, इस जोन तक। इसके नीचे अगर प्रॉपर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है तो हम नीचे जा सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे दोस्तों आज हमें यहाँ पर रीटेस्ट होकर एंट्री नहीं मिली, डायरेक्ट तो मार्केट गया। थोड़ा सा जूम करेंगे, एक मिनट थोड़ा जूम करेंगे। तो गाइज़ अगर आप देखेंगे यहाँ पे हमें रीटेस्ट होकर एंट्री नहीं मिली, ठीक है, डायरेक्ट ही मार्केट नीचे की तरफ चला गया। तो गाइज़ हम मार्केट में थे, हमने बोला था इसके हाई का ऐसा ला के जिसको भी जाना है पुट साइड जा सकते हैं, तो हमने एक छोटा डाउन साइड का trade तो लिया था बट गाइस यहाँ कहीं निकल गए थे। उसके बाद यहाँ पे एक ये बड़ा मूवमेंट आया था गाइस, फिर हम ट्रैप होने से बचे यहाँ पे। और एग्जैक्टली इसी पॉइंट से हमने बात की थी कि कॉल साइड जिसको भी जाना है बाय कर सकते हैं दोस्तों। तो मार्केट बहुत स्लो स्लो ऊपर जा रहा था, तो अगर आपने बाय किया था तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट में आप निकले होंगे।
उसके बाद दोस्तों हमने इसी जोन तक का रिवर्सल का टारगेट लगाया था और ये टारगेट भी मार्केट जाते जाते दे गया। तो ओवरऑल Nifty में अच्छा trade मिला गाइस, बट मे बी शायद ज़्यादा इसको कंटिन्यू नहीं कर पाए होंगे आज हमारे व्यूअर्स जितने भी थे, ठीक है, क्योंकि मार्केट बहुत स्लो था आज गाइस, ठीक है ना। तो आगे बात करते हैं मार्केट के अपने कल के दिन में कैसे हम trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो सबसे पहले गाइस यही लेवल्स रहेंगे हमारे इंपॉर्टेंट, ये हटा देंगे हम, ये हमारा टॉप है इसे तो हटाएंगे। और गाइस ये जो जोन है हमारा, ठीक है, अभी आप देखोगे तो एज अ सप्लाई जोन ये क्लोजिंग दी है, मार्केट नीचे गया ऊपर आया गाइस। तो अभी हमें इसमें trade कैसे करना है, इसमें क्या हो सकता है। तो गाइस इसमें कुछ ऐसा हो सकता है Nifty में, आप देखो यहाँ पे रिजेक्शन का एरिया है ये, ठीक है, पहले ये सपोर्ट का एरिया था, अभी क्या है एज अ रिजेक्शन का एरिया हो सकता है। तो अगर कल मार्केट नीचे की तरफ चलता है गाइस तो ये लेवल तोड़ के सीधा हमारे टारगेट गाइस यहाँ तक के हो जाएंगे seventeen thousand seven hundred seventy eight तक के, ये हमारे लेवल रह सकते हैं कल के लिए, ठीक है गाइस, यहाँ तक के हमारे लेवल होंगे पुट साइड के, ठीक है। और गाइस इसमें एक और चीज़ हो सकती है, इसमें हो सकता है मार्केट कंटिन्यू ऊपर की तरफ जाके और फिर कंटिन्यू ऊपर की तरफ चला जाए, ऐसा कुछ भी सिनेरियो क्रिएट हो सकता है Nifty के अंदर। अब हम ये देखेंगे कि हमें trade कैसे एग्जीक्यूट करना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे गैप अप की, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है। ओके गाइस, तो Nifty का ये आवरली चार्ट है, यहाँ पर हम लगा लेंगे कुछ लेवल्स इंपॉर्टेंट जो हमारे लिए कल रहने वाले हैं, ठीक है। ये लेवल्स इंपॉर्टेंट है और इसमें आ जाएंगे फिर हम फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में थोड़ा सा जूम करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर अब हम समझने की कोशिश करेंगे मार्केट में अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो हम कैसे trade कर सकते हैं। तो देखो दोस्तों यहाँ पर गैप अप का सिनेरियो eighteen thousand one hundred eighteen के आसपास, ठीक है, अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, मतलब यहाँ कहीं गैप अप ओपन होता है मार्केट, तो दोस्तों यहाँ से ना मार्केट कंटिन्यू नीचे की तरफ चल सकता है, ठीक है। हो सकता है इस रेंज को रिटेस्ट करने आए, तो हम पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जो भी हमारी पहली पंद्रह मिनट की या पाँच मिनट की कैंडल होगी उसके लो ब्रेक होने के बाद हाई का एसएल लगा के आप पुट साइड की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। गैप अप के सिनेरियो में ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा गाइस अगर गैप अप होता है मार्केट तो आप कॉल साइड का trade कंटिन्यूशन में कैसे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर आप एस, तो गाइज आपको यहाँ पे क्या करना है, एक ये ट्रेंड लाइन मार्क कर लेनी है, ठीक है। आप ये ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे तो ओवरऑल इसके जस्ट आसपास ही आपको मार्केट दिखेगा, ठीक है। ये देखिए थोड़ा सा आसपास ही है इसके मार्केट। तो गाइस यहाँ पर भी इस ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग भी अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है इसके आसपास तो गाइस कंटिन्यू नीचे की तरफ आ सकता है, तब भी आपको पुट साइड का trade ही एग्जीक्यूट करना है। मतलब कोई भी ऐसा तरीका नहीं दिख रहा है कि मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जाए, ठीक है। तो कल के लिए कंटिन्यूशन वाला trade गाइस नहीं करना है, ठीक है। कंटिन्यू trade जो होगा ऊपर उसे छोड़ेंगे, वेट करेंगे मार्केट में थोड़ा करेक्शन आए, पुट साइड का trade करेंगे उसके बाद, ठीक है, मार्केट नीचे आता है और हो सकता है गाइस पूरा यहाँ तक ना के रिवर्स होता है। अगर ऐसा होता है तब आप गाइस यहाँ पे कॉल साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं पहली वाली कैंडल के ब्रेकआउट के बाद, और टारगेट के लेवल आपके बनेंगे यहाँ तक के सीधे eighteen thousand 240 तक के आपके टारगेट के लेवल रहेंगे। तो ये गाइस गैप अप का सिनेरियो है कल के दिन के Nifty के लिए। इन केस गाइस अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो आप एग्जैक्टली इस कैंडल का लो मार्क करके रखिए। इस रेड कैंडल का गाइस जो लो है 17,892 गाइस, ठीक है, ये आपको मार्क करके रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए कल रहने वाला है ये लो। तो गाइस अगर कल गैप डाउन ओपन होता है, यहाँ, यहाँ या यहाँ कहीं पे भी ओपन हो जाता है, थोड़ा बहुत गैप डाउन ओपन होता है, आप पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हो, इसके लो के आसपास तक पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हो, बट क्वांटिटी कम रखनी है। क्यों कम रखनी है? क्योंकि ज़रूरी नहीं है मार्केट यहाँ तक ही नीचे आए, हो सकता है थोड़ा बहुत गैप डाउन खुला, थोड़ा बहुत नीचे आया और फिर रिवर्स हो गया। तो इसलिए पुट साइड का trade आपको कर सकते हैं, क्वांटिटी कम और स्टॉप लॉस प्रॉपर फॉलो करना है, ठीक है। विदाउट स्टॉप लॉस आपको trade नहीं करना है और ये नहीं सोचना है कि trade ले लिया तो उससे सीधा दस हज़ार बना के ही निकलूंगा। मतलब आपको ये trade करना है एज अ स्कैल्पिंग समझकर, ठीक है, एज अ स्कैल्पिंग समझकर आपको एग्जीक्यूट करना है, बाद में वो trade प्रॉपर बन जाए वो बात अलग है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं अगर ये trade प्रॉपर trade बनता है तो आपको क्या करना है। तो दोस्तों देखो, अगर वो उस trade को प्रॉपर trade बनना होगा तो आप एज अ स्कैल्पिंग बाय करोगे। यहाँ पे सपोज गैप डाउन ओपन हुआ, आपने पुट साइड का trade ले लिया। अगर आपको कंटिन्यू लगता है कि मार्केट नीचे जा सकता है तो आप वेट करेंगे गाइस इसका ब्रेकडाउन होने का। अगर इसका ब्रेकडाउन हो जाता है तो जो भी इसके ब्रेकडाउन वाली कैंडल होगी अपना स्टॉप लॉस उसी के हाई का एसएल लगा के फिर कंटिन्यू trade कर सकते हैं। नेक्स्ट आपके टारगेट के लेवल होंगे 17,778, ये आपके टारगेट के लेवल होंगे। और इनकेस गाइस अगर गैप डाउन मार्केट यहाँ कहीं खुल जाता है, इस लो को मार्क कर लीजिए 17,892, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लो है दोस्तों। मार्केट अभी यहाँ से ऊपर गया है, ठीक है, नीचे आके अब गैप डाउन ओपन हो गया या फ्लैट ओपन हो गया है, नीचे आके गाइस ये ऐसे करके मूवमेंट दे सकता है कॉल साइड की। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे गैप डाउन अगर ओपन होता है और ये लो नहीं जाता है और रिवर्सल की कैंडल आती है तो हम कॉल साइड का trade यहाँ से भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं, बट हल्का सा रिस्क ज़्यादा रहेगा यहाँ पे, ठीक है, हो सकता है मार्केट वापस आ जाए तो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा आपका। और गाइस जैसे ही इस रेंज का ब्रेकआउट होता है तो आप कॉल साइड कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ से जो भी लोग trade लेंगे यहाँ से उनका लेवल रहेगा टारगेट का 18,000 पहला target, and second target would be 18,118, ठीक है गाइस, तो ये आपका सेकंड टारगेट रहेगा। और third target guys near about आप मान के चलिए 18,200 के आसपास आपका टी थ्री टारगेट रहेगा। तो ओवरऑल ये गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा Nifty के अंदर, और बहुत ज़्यादा गैप डाउन हो जाता है गाइस, इस रेंज के नीचे भी गैप डाउन हुआ तो समझ लीजिए सीधा आपको पुट साइड का trade मिल सकता है, यहाँ पे कर सकते हैं, मतलब आप पुट साइड का trade जो भी कैंडल खुलेगी उसका पहली कैंडल जो होगी उसका ब्रेकआउट होने के बाद गाइस आप पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। टारगेट के लेवल 17,778 तक आपके रहने वाले हैं। तो ये गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा Nifty में। अब गाइस हमारे पास एक और सिनेरियो बचता है जो कि है फ्लैट ओपनिंग। तो गाइस अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है इसके ऊपर proper retest guys, proper retest होकर सस्टेन होता है, ठीक है, एक कैंडल का रीटेस्ट नहीं, दो तीन कैंडल का अगर रीटेस्ट होता है, प्रॉपर रीटेस्ट होता है, उसके बाद ब्रेकआउट करता है तब आप कॉल साइड जा सकते हैं। टारगेट के लेवल यही रह जाएंगे गाइस 18,118 और नेक्स्ट टारगेट 18,200 तक, ठीक है। ये आपके टारगेट के लेवल रहेंगे निफ्टी के अंदर फ्लैट ओपनिंग में। और इनकेस फ्लैट ओपन होकर मार्केट नीचे आता है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया चीज़ है गाइस। इस टोटल मूव का 50% और 61% आप trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है, मतलब ये लेवल, इन लेवल्स तक trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं पुट साइड के फ्लैट ओपनिंग में, ठीक है। और फिर यहाँ पे trade बुक करके, मतलब यहाँ पर आपको 50 और 61% पे निकल जाना है। तो गाइज ये कैसे लगाएंगे 50 और 61%? नॉर्मल तरीके से फिबोनाची रिट्रेसमेंट आपको लगाना है। इस टोटल मूव का गाइज फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा लीजिए और इसका 50 और 61% के बीच, अ, 61% और उसके बाद गाइज एक ये 78%। तो ये आप मार्क कर लीजिए, इन तीनों लेवल्स में से कहीं से भी मार्केट रिवर्स हो सकता है। तो ये फ्लैट ओपनिंग का सिनेरियो रहेगा निफ्टी के अंदर गाइस, ठीक है। और गाइस अभी हम बात करेंगे इसको नॉर्मल PRICEACTION के अकॉर्डिंग। तो गाइस अगर आप नॉर्मल PRICEACTION के अकॉर्डिंग देखेंगे तो कल मार्केट में नेगेटिव कैंडल थी, उसका फॉलोअप आया, नीचे कैंडल क्लोज हो गई, ठीक है। लेकिन कल हम एक चीज़ डिस, डिस्कस कर रहे थे गाइस, वो आपको यहाँ पर बता देते हैं। नॉर्मल अगर PRICEACTION के अकॉर्डिंग देखोगे तो मार्केट गाइस यहाँ पे नेगेटिव है, लेकिन अगर हम यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा लें तो ओवरऑल 61%, ठीक है, ओवरऑल गाइस यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट का 61% से मार्केट रिवर्स हुआ है, तो ये रिवर्स हो सकता है। तो गाइस ये निफ्टी का एनालिसिस है। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे bank nifty की दोस्तों। तो bank nifty में आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले बात करेंगे आज के मार्केट की। इसमें हमने डिस्कशन किया था गाइस, ये, ये लेवल अगर नहीं टूटता है तो मार्केट यहाँ पे ऊपर आके और इसको अगर टच नहीं किया और रिवर्स हो गया गाइस, तो पुट साइड का trade आपको बहुत अच्छे मिल सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए नीचे आया, रिटेस्ट होके सस्टेन हुआ गाइस। यहाँ पर हमने ग्यारह बजे हम आ गए थे, हमने आपको बोला था एंट्री ले सकते हो पुट साइड की गाइस, ठीक है। तो पुट साइड की आपने एंट्री ली होगी। टारगेट के लेवल गाइस हमने 42,500 तक के ही रखे थे और यहाँ तक मार्केट नीचे आया, ठीक है, 42,500 तक मार्केट नीचे आया गाइस, क्योंकि अगर आप ये कैंडल देखोगे तो बहुत ही इंडिसाइसिव कैंडल थी, तो हमने यहाँ पे एग्जिट कर लिया था, ठीक है। इस बड़ी वाली कैंडल का मूव हम नहीं ले पाए थे, लेकिन आज गाइस हम यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट ने किया ट्रैप, ठीक है। इस बड़ी कैंडल के हिसाब से बहुत सारे रिटेल ट्रेडर्स ने गाइस एंट्री ली होगी यहाँ पे 100%, ठीक है, क्योंकि 42,500 का इतनी तगड़ी कैंडल के साथ ब्रेकडाउन हुआ, इसी के हाई का ऐसे लगा के एंट्री ली होगी गाइस, और यहाँ पे लोग हुए ट्रैप गाइस। बट अगर आप हमें देख रहे थे, जो भी लोग हमारे साथ थे, हमने उनको क्लियर बोल दिया था एंट्री नहीं लेनी है यहाँ पे, ठीक है, एंट्री नहीं लेनी है, ट्रैप हो सकता है गाइस, और हमने यहाँ पर उनको कॉल साइड की एंट्री दी। तो गाइस मे बी शायद बहुत बड़ा मूवमेंट वो ना ले पाए हों, क्योंकि गाइस मार्केट बहुत अच्छा एकदम फास्ट मूवमेंट में नहीं आया ऊपर की तरफ, लेकिन गाइस डेफिनेटली कुछ ना कुछ प्रॉफिट में हंड्रेड परसेंट निकले होंगे, ठीक है। अगर आपने बॉटम से बाय किया होगा गाइस, यहाँ से बाय किया होगा बॉटम से, और आज क्योंकि एक्सपायरी थी, ठीक है, आज एक्सपायरी थी गाइस, तो अगर आपने एटीएम या इन द मनी बाय किया होगा तो हंड्रेड परसेंट आप प्रॉफिट में निकले होंगे गाइस यहाँ पे, ठीक है ना दोस्तों। तो ओवरऑल अच्छा रहा आज का मार्केट, ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा ट्रैप में भी नहीं फंसे हम। अभी बात करेंगे दोस्तों हम अपने कल के मार्केट की, कल कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे कल के लिए तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है आ, क्या चीज़ यहाँ पे, यही, ठीक है, लेवल इसका, ये जो लेवल है मार्केट ने हाई लगाया यहाँ पे, ये लेवल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और साथ में गाइस हमारा ये लो का लेवल इंपॉर्टेंट है, सेम जैसे अभी हमने Nifty में डिस्कशन किया दोस्तों, सेम सिनेरियो हमारा bank nifty में भी है, आवरली टाइम फ्रेम में आ जाएंगे। तो दोस्तों देखो यहाँ पे भी हमारा हेड एंड शोल्डर पैटर्न हो गया है फेल, ठीक है, ऑलमोस्ट इसको फेल कह सकते हैं गाइस, या फिर इसमें हम थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लें तो ये फेल की कैटेगरी से हटा भी सकते हैं इसको, ठीक है। ये देखो यहाँ इसको एडजस्ट कर लेंगे तो ये देखो फेल इसमें नहीं हुआ है अभी, इसमें क्या हुआ है गाइस, फेल नहीं हुआ, फेक ब्रेकडाउन होके मार्केट रिवर्स हो गया। तो गाइस हमें क्या ध्यान रखना है, एक ये level as a support zone 42,302 का लेवल, ओके। तो मार्केट में क्या हो सकता है, मार्केट हो सकता है नीचे खुल खुल जाएगा इस यहाँ से नीचे आए और ऊपर की तरफ निकल जाए, ठीक है। एक तो ये सिनेरियो हो सकता है और एक सिनेरियो हो सकता है मार्केट नीचे की तरफ इसको ब्रेक कर दे, ठीक है। तो ये चीज़ें हो सकती हैं मार्केट के अंदर। अब हमें इसमें ट्रेड कैसे करना है ये हम देखेंगे। तो गाइस 15 मिनट के चार्ट में वापस आ जाएंगे और गाइस यहाँ पे हमें क्या करना है ये देखिए, जैसे अभी हमने डिस्कशन किया दोस्तों Nifty के अंदर सेम इसमें भी रहेगा, ठीक है। अगर हम थोड़ा सा पाँच मिनट में चलेंगे गाइस तो जाते जाते हमने आपको बताया था कि मे बी ये एक चैनल के अंदर है, ठीक है। तो आप देखो गाइस इतना क्लियर चैनल नहीं है, बट अगर हम इसको बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ से ये इसका रिजेक्शन का एरिया, ठीक है, ये चैनल बन जाएगा ऐसे करके, ओके। और यहाँ से अगर हम सपोर्ट लाएंगे तो सपोर्ट बढ़िया आ रहा है, सपोर्ट लेवल बढ़िया आ रहा है गाइस। ये देखो ये चैनल ऐसे करके बन सकता है, मतलब थोड़ा सा हमें इसमें आर्ट दिखानी पड़ेगी। technical analysis क्या होता है, एक आर्ट होती है गाइस, तो वो आर्ट दिखानी पड़ेगी हमें इसमें। तो उसके अकॉर्डिंग गाइस ये चैनल है इसमें, तो ये फ्लैग एंड पोल भी हो सकता है बेयरिश का, ठीक है। तो अभी इसको क्या करते हैं, सिंपल सा चैनल बना देते हैं जिससे हम एनालिसिस एक अच्छे से कर पाएँ। तो आप इसको मानकर चलिए गाइस ये एक इंक्लाइन चैनल है, ठीक है, मार्केट इसका ब्रेकडाउन होकर नीचे आ सकता है। तो सिंपल सी चीज़ है दोस्तों, आपको क्या करना है देखो अब हम पंद्रह मिनट में वापस आ जाएंगे, चैनल आपको समझा दिया, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे सिंपल आपको यही लेवल ध्यान में रखना है, 42,302, इसके बीच में कुछ भी नहीं ध्यान में रखना है, ठीक है। 302 है ये, एक मिनट, 42,302 का लेवल है, ठीक है, और यहाँ पे 42,659 का लेवल। तो गाइस ध्यान के रखना है, सबसे पहले बात करेंगे गैप अप की। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो गाइस गैप अप ओपन होता है हमारे किसी काम का भी नहीं है गैप अप ओपनिंग, ठीक है। मार्केट गैप अप ओपन हुआ, मार्केट हमें ट्रैप कर सकता है। कल अगर गैप अप ओपन हो गया गाइस मार्केट, तो ट्रैपिंग हो सकती है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें ये करना है कि हमें लगानी है सबसे पहले एक रेंज, ठीक है। ये आप देखेंगे ये है एक लेवल जहाँ से मार्केट ब्रेक डाउन करके नीचे की तरफ आया आज, ठीक है। ये एक अच्छी रेंज है दोस्तों, तो इसी को हमें करना है फॉलो, ठीक है। एक मिनट, तो गाइस अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है लगभग 42,900 के आसपास की ये रेंज है, ठीक है। तो अगर इसके आसपास गैप अप ओपन होता है, ध्यान रखेंगे यहाँ से सीधा हमें एक पुट साइड का trade एग्जीक्यूट करने के लिए मिल सकता है, जिसके टारगेट के लेवल लेंगे 42,659 से लेके 42,500 तक। मतलब यहाँ से जो पुट साइड का trade एग्जीक्यूट करेंगे, टी वन उसका टारगेट 42,659 और टी टू उसका टारगेट 42,500। बस गाइस यहाँ पे आके एग्जिट कर लेना है, बस उसके नीचे trade एग्जीक्यूट नहीं करना है। तो ये गैप अप का सिनेरियो रहेगा और गैप अप होके मार्केट इसके ऊपर रीटेस्ट होके सस्टेन हो गया तो हम यहाँ पे कॉल साइड की तरफ मूव कर सकते हैं। टारगेट के लेवल आपका पहला टारगेट का लेवल ये रहेगा 43,200 और उसके बाद गाइस मल्टीपल लेवल्स हैं, जैसे कि एक लेवल ये मिल जाएगा आपको 43,300 और इसके बाद एक हाईएस्ट लेवल जो है गाइस इसमें कॉल साइड की तरफ वो हमें मिलेगा ये लेवल, जो कि इसका रहेगा गाइस यहाँ पे जो हमारा हाई है अभी मार्केट का, ठीक है, 43,600 के आसपास का लेवल रहेगा। मतलब इस मूव का हाई दोस्तों, इस जो यहाँ से जो मार्केट घूमा है इस मूव के हाई की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो 43,600 का लेवल रहेगा इसका नेक्स्ट, ठीक है। तो ये ऐसे मल्टीपल आप लेवल्स ले सकते हो कॉल साइड के कॉन्टिन्यूशन के trade में। तो गाइस अब हम बात करते हैं मार्केट में अगर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, तो दोस्तों अगर मार्केट में ओपनिंग होती है गैप डाउन तो आप कैसे trade कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे ध्यान रखना है, गैप डाउन ओपनिंग होती है इस टोटल मूव का 50% के आसपास या फिर ये रेंज मतलब 42,500 से लेके 42,400 गाइस इस रेंज को हमें ध्यान रखना है। और ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग यहीं कहीं गाइस अपना 50% और 61% आएगा, ठीक है। तो गाइस अगर मार्केट गैप डाउन हो जाता है इस रेंज के पास, कुछ नहीं करेंगे, कोई पुट साइड का trade एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, बैठेंगे आराम से। अगर इसका ब्रेकडाउन होता है, इस लेवल का ब्रेकडाउन होता है, तो आप पुट साइड की तरफ मूव कर सकते हैं। टारगेट के लेवल सीधा गाइस आपके 42,000 तक के जाएंगे, ठीक है। 42,000 तक का आपका टारगेट का लेवल होगा अगर मार्केट इसको ब्रेकडाउन करता है। और अगर मार्केट गैप डाउन खुला, इसको ब्रेकडाउन नहीं किया, यहाँ से रिवर्सल होता है गाइस, पहली कैंडल का ब्रेकआउट होता है, 15 मिनट की पहली कैंडल का ब्रेकआउट होता है गाइस, तो हम यहाँ से कॉल साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। यहाँ तक गाइस क्वांटिटी कम रखें, बट इसके ऊपर जब निकल जाए मार्केट तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं और फिर आपके टारगेट के लेवल 42,900। उसके बाद गाइस जैसे जैसे हमने डिस्कस किए यहाँ पे 43,200, ठीक है, फिर 43,300 नेक्स्ट टारगेट और उसके बाद 43,600। तो ऐसे करके आपके अगले टारगेट हो सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो गाइस ये ओवरऑल सिनेरियो है bank nifty में गैप डाउन का, ठीक है। और इन केस दोस्तों गैप डाउन में और चीज़ें भी हो सकती हैं। अगर मार्केट सीधा खुल जाता है गैप डाउन यहाँ कहीं, मतलब इस 42,300 के नीचे, तो गाइस कंटिन्यू पुट साइड का trade हमें मिल सकता है। टारगेट के लेवल अपने 42,000 तक, ये लेवल 42,000 तक हमारा रहने वाले हैं टारगेट के लेवल। और ये टारगेट के लेवल कहाँ से निकाल रहे हैं गाइस हम, ये टारगेट के लेवल निकाल रहे हैं हम, एक साइकोलॉजिकल लेवल है 42,000 का, सिर्फ वहाँ से, ठीक है। ये साइकोलॉजिकल लेवल गाइस 42,000 का, तो यहाँ तक के हमारे टारगेट के लेवल हैं। इसके नीचे जाता है गाइस, ये लो है, वो बाद की बात है, वो बाद में देखेंगे, बट फिलहाल 42,000 तक का हमें टारगेट के लेवल रखने हैं। इसमें गाइस अगर मार्केट ओपन हो जाता है फ्लैट, जो कि हमारा तीसरा सिनेरियो है, तो सिंपल सा सिनेरियो गाइस सबसे बढ़िया रहेगा, मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आ जाए, आप पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। टारगेट के लेवल 42,500 टू 42,400 तक के रहेंगे, ठीक है। और मार्केट अगर फ्लैट ओपन होकर ऊपर की तरफ चलता है गाइस तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। इसमें हमें क्या करना है, आपको सिंपल सा मार्क करना है गाइस, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे, ज़रूर से ज़रूर ये ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे, ठीक है। ये फ्लैट ओपन होके गाइस इस ट्रेंड लाइन को ना हम थोड़ा सा और भी एडजस्ट कर सकते हैं, मतलब ये ऐसे भी लगा सकते हैं हम, ठीक है। तो ऐसे भी मार्क कर सकते हैं और ऐसे भी मार्क कर सकते हैं, फिलहाल ऐसे कर लेते हैं। दोनों ही कंडीशन में हमें क्या करना है, इसके ऊपर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ऊपर जाता है, रीटेस्ट होके सस्टेन, इस ट्रेंड लाइन का रीटेस्ट होके सस्टेन होके ऊपर की तरफ जाता है, तब आप इसमें कॉल साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ये हमारा bank nifty की बात हो गई फ्लैट ओपनिंग की। आगे बढ़ेंगे दोस्तों और बात करेंगे नॉर्मल PRICEACTION के अकॉर्डिंग डेली टाइम फ्रेम की कैंडल। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कल की कैंडल का फॉलोअप आया, कैंडल क्लोज हो चुकी है, तो अब थोड़ा बहुत मार्केट गाइस ऊपर की तरफ उठ सकता है, ठीक है, जो कि मार्केट दिखा भी रहा है या फिर कंटिन्यू भी चल सकता है, दोनों ही सिनेरियो हो सकते हैं, बाकी तो कल ही पता चलेगा। हमने एनालिसिस अपना कंप्लीट कर लिया bank nifty का। आगे चलेंगे गाइस और बात करेंगे हम finifty की। तो गाइस finifty ने भी बढ़िया trade दिया आज, ठीक है, सबसे बढ़िया चला गाइस ये, ओके, मतलब सबसे पहले चला। तो गाइस यहाँ पे हमने इसमें भी ये एक लेवल लगाया था और बात की थी अगर मार्केट ऊपर आता है और ये लेवल टच नहीं होता और बिना इसे टच करे नीचे टूटता है गाइस, तो तैयार रहो, पुट साइड के trade अच्छे मिल सकते हैं गाइस। इसमें भी अपने यालट ये टारगेट आया पहले 18,922, नेक्स्ट टारगेट 18,797 गाइस, तो ये टारगेट भी अपने अचीव हो गए आज, ठीक है गाइस। और इसमें भी यहाँ से रिवर्सल आया और यहाँ तक का इसने trade एग्जीक्यूट करवाया लास्ट में जाते जाते गाइस, तो ये भी ठीक रहा एनालिसिस के अकॉर्डिंग, ओके। तो गाइस अभी हम बात करेंगे अपने मार्केट में हम क्या कर सकते हैं अब, ठीक है। तो गाइस कल का एनालिसिस रहेगा finifty के अंदर सेम जो कि हम डिस्कस कर रहे थे अभी।
BankNifty और Nifty में। तो यहाँ पे गाइस हम मार्क करेंगे ये लेवल, ठीक है, ये लेवल है इंपॉर्टेंट इसके अंदर, जो कि एज अ रिजेक्शन का एरिया है, मार्केट यहीं तक ही गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सेम सिनेरियो यहाँ पर भी है, बस आप लेवल्स नोट कर लीजिए। देखिए 18,670 और ये एक रेंज, तो यहाँ पर जैसे भी हम बात कर रहे थे सेम इसमें भी हो सकता है Finifty के अंदर गाइस। यहाँ पे क्या चीज़ें हो सकती हैं देख लीजिए, यहाँ पे भी मार्केट ओपन होके नीचे आके ऊपर की तरफ चल सकता है, ठीक है, या फिर मार्केट ओपन होके नीचे ब्रेकडाउन होके कॉन्टीन्यूसली पुट साइड जा सकता है, ठीक है। तो इसमें हम कैसे trade कर सकते हैं गैप अप, गैप डाउन और फ्लैट ओपनिंग में, ये हम गाइस यहाँ पे देखेंगे। इसमें एक ये और लेवल लगा लेंगे जो कि इसका नेक्स्ट टारगेट का लेवल रहेगा, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं गाइस सबसे पहले गैप अप की, ठीक है। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो गैप अप की ओपनिंग में गाइस एक आपको ये ट्रेंड लाइन भी मार्क करके रखनी है ज़रूर से ज़रूर, ठीक है, ये मार्क कर लेंगे, ठीक है। तो गाइस अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो इसमें trade कैसे करना है, तो सबसे पहले गाइस ये ध्यान रखेंगे गैप अप यहाँ कहीं ओपन होता है, वेट करेंगे, मार्केट कंटिन्यू पुट साइड आ सकता है, ठीक है। बट यहाँ अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा स्पेस नहीं है। स्पेस कहाँ मिलेगा, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है इस लेवल पे, मतलब 19,000 पे गाइस। तो अगर यहाँ इस ट्रेंड लाइन के आसपास ओपन होता है गैप अप तो गाइस पुट साइड का trade इसमें नहीं करना है। लेकिन अगर मार्केट ओपन हो जाता है 19,000 के आसपास गैप अप, तो गाइस वेट करेंगे, पुट साइड का trade एग्जीक्यूट करने के लिए हमें मिल सकता है। तो पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं, टारगेट के लेवल रहेंगे 18,800 तक के, ठीक है गाइस। तो ये ओवरऑल आपका पुट साइड का सिनेरियो रहेगा गैप अप की कंडीशन में। बट अगर मार्केट कंटिन्यू ऊपर चलता है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक तो ये लेवल हो गया हमारा जो कि है 19,000 का, और एक ये ट्रेंड लाइन है। तो गाइस यहाँ पे अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है इस ट्रेंड लाइन के आसपास, इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है, कॉल साइड की तरफ मूव कर सकते हैं, टारगेट के लेवल 19,000, और इसके ऊपर अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो गया तो टारगेट के लेवल इसके बाद बनेंगे 19,100 के, और फिर फिर गाइस उसके बाद आप 19,250 तक के टारगेट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये ओवरऑल गैप अप का सिनेरियो रहेगा मार्केट के अंदर, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों गैप डाउन की। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है, बहुत बढ़िया, थोड़ा बहुत गैप डाउन ओपन होता है, आप छोटा सा स्कैल्पिंग का trade कर सकते हैं पुट साइड का। क्वांटिटी गाइस यहाँ पे कम रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इस लो से पहले पहले हमें बुक करना है, मतलब 18,670 से पहले पहले trade अपना बुक करके निकल जाएंगे। उसके बाद क्या करना है, अगर गैप डाउन खुला मार्केट नीचे आपने trade कर लिया, इसको कॉन्टीन्यूसली करना चाहते हैं, अगर ब्रेकडाउन होता है कैंडल जो भी ब्रेकडाउन करेगी इस लेवल का, उसके हाई का एसएल ट्रेल कर देंगे और कंटिन्यू पुट साइड का trade कर सकते हैं 18,561 तक, ठीक है।
बट गाइस यहाँ पे गैप डाउन ओपन होके मार्केट में आपने trade करा बट रिवर्सल आता है, तो गाइस आपको वेट करना है। यहाँ पे इसके ब्रेकआउट होने के बाद आप कॉल साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और सेफ trade चाहते हैं गाइस तो इसका रीटेस्ट होने के बाद फिर आप कॉल साइड की तरफ के trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल nifty में गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा। गैप डाउन में गाइस हो सकता है मार्केट सीधा गैप डाउन यहाँ खुल जाए, आपको पुट साइड का trade मिले ही ना। इस कंडीशन में वेट करेंगे इस हाई का ब्रेकआउट होने का, Nifty bank Nifty and fin Nifty तीनों के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मार्केट रिवर्स होता है तो कॉल साइड का trade करेंगे इस हाई का ब्रेकआउट होने के बाद, और बहुत सेफ करना है गाइस तो रीटेस्ट होने देंगे, तब हम कॉल साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज गाइस अगर मार्केट कंटिन्यू खुल के नीचे की तरफ जाता है तो रीटेस्ट होने के बाद आप पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर पाएंगे इसमें, जिसके टारगेट के लेवल रहेंगे 18,561 तक के, ठीक है। तो ये ओवरऑल गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा। और गाइस मार्केट सीधा इस रेंज के नीचे ही खुल गया 18,670 के नीचे, तो आप कंटिन्यू पुट साइड के trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है। टारगेट के लेवल इसमें फिर से 18,561 तक के रहेंगे। तो ये ओवरऑल सिनेरियो गाइस गैप डाउन का। बात करेंगे फ्लैट ओपनिंग, तो गाइस फ्लैट ओपन होता है मार्केट, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जाकर रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है, कॉल साइड आप जा सकते हैं, ठीक है। टारगेट वही रहेंगे हमारे 19,000 और उसके बाद गाइस 19,100, ठीक है। और अब अब के जो हमने टारगेट बताए थे वही रहेंगे सेम। और गाइस इसके बाद अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तब आपको पुट साइड का trade करना है, बट क्वांटिटी कम लेके करना है और इस लो से पहले पहले बुक कर लेंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा। जिनको बुक नहीं करना है वो क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर दे रहेंगे। तो गाइस ओवरऑल ये Finifty का एनालिसिस है। Finifty को भी हम देखेंगे नॉर्मल price action के अकॉर्डिंग क्या बता रहा है हमें मार्केट। चलो तो डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे गाइस, ठीक है। और अगर आप इसमें भी देखेंगे सेम सिनेरियो, इसमें nifty bank nifty और Finifty का सेम इसमें भी कैंडल है, कल की कैंडल के नीचे कैंडल क्लोज हो गई है, which is good signal for bearish move, but थोड़ा सा गाइस अपसाइड की तरफ मार्केट मूव कर सकता है, जैसे कि हम एनालिसिस कर रहे हैं। अगर मार्केट जाना चाहे ऊपर तो चल सकता है, स्पेस है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस अपना एनालिसिस कंप्लीट हो जाते हैं सारे। और गाइस कमेंट करना मत भूलना आपको वीडियो कैसी लगी और आपको वीडियो कौन सा पार्ट ज़्यादा अच्छा लगा या कौन सा सबसे ख़राब लगा गाइस, तो वो आप हमें बता सकते हो, जिससे हम उस पर वर्क करें, ठीक है। तो मिलेंगे गाइस अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching guys, thank you.